दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे जो एमपीएल टी ट्वेंटी यानी कि Maharashtra premier league T twenty का जो मैच खेला जाएगा, मैच नंबर तेरह रहेगा जो Solapur Royals versus Chhatrapati Sambhaji Kings यानी कि SR vs CSK की टीम्स के बीच में आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। डिटेल में इस मैच को कवर करेंगे। वेन्यू की बात करें, महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम के वेन्यू पर यह मैच खेला जाएगा और अब तक जितने भी एमपीएल के मैचेस खेले गए ना दोस्तों, सारे के सारे मैचेस इसी वेन्यू पे है। तो किस प्रकार आपको वेन्यू के स्टैट्स मिलेंगे, कौन से प्लेयर इस मैच में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, नॉर्मली आपको इन टीम्स के जो प्लेयर रहेंगे उनके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी, तो जो प्लेयर इंपॉर्टेंट है आपको उनके बारे में बताऊंगा और वो प्लेयर जो रहेंगे ना, जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे वो आपको सीधा सीधा अपनी टीम में इस मैच में जरूर से पिक करने। तो ये वीडियो कंप्लीट देखना, कहीं पर भी आपको स्किप नहीं करना, बिकॉज कोई भी इन्फॉर्मेशन जो इस मैच से रिलेटेड रहेगी वो आपको मिस नहीं करनी है। सबसे पहले वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताइए इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, बिकॉज आने वाले किसी भी मैच की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। उसके बाद में दोस्तों अगर आप लोग हमारे टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े हो, बहुत कुछ मिस करोगे, तो टेलीग्राम से जुड़ जाना भाई। ये आपको हमारा Telegram Channel दिखेगा, इसका जो लिंक है वो आपको नीचे comment सेक्शन में और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे मिलेगा, वहां से ज्वाइन कर लेना। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंज करेंगे टॉस होने के बाद में फाइनल टीम जो भी रहेगी वो भी आपको टेलीग्राम पे टॉस के बाद मिल जाएगी। तो comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और फटाफट टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर कर लीजिए। यहाँ से बात करते हैं मैच के बारे में। अब देखो इंपॉर्टेंट चीजें स्टार्ट होगी तो ध्यान से सुनना, जो चीजें बताऊंगा। वेन्यू एक बार फिर से बता दूं, Maharashtra cricket association stadium Pune के वेन्यू पे ये मैच है। इस वेन्यू पे अब तक अगर बात करें इस एमपीएल के यानी कि 2023 के सीजन की, तो 12 मैचेस खेले जा चुके हैं। छह फर्स्ट बैटिंग ने विन करे, छह ही विन करे हैं यहाँ पे सेकंड बैटिंग वाली टीम ने, तो कोई भी डिफरेंस नहीं है। एवरेज को लगभग 155 के आसपास। अब देखो दो तीन टीम्स ऐसी मिलेगी आपको मुश्किल से जो कि थोड़ा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम्स हैं, लेकिन बाकी की टीम्स जो है वो उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है। हो सकता है आपको एक सौ चालीस एक सौ पैंतालीस के आसपास स्कोर जाता हुआ दिखे। वो आपको जब दोनों टीम्स की आगे प्लेइंग इलेवन दिखाऊंगा वहां बताऊंगा कितना स्कोर इस मैच में बन सकता है। उसके बाद में देखोगे स्कोरिंग पैटर्न में 150 से कम अब तक पांच बार स्कोर बन चुका, 190 प्लस तीन बार, 170 से एक सौ नवासी के बीच में भी तीन बार। लेकिन ये 190 प्लस जो स्कोर बना है ना, ये जब स्ट्रॉन्ग टीम्स के लिए भाई तभी बना है। उसके अलावा आपको मैक्सिमम टाइम्स यहाँ पे 150 या फिर 160 से नीचे का स्कोर ही देखने को मिला है, ठीक है। तो दोनों टीम्स के प्लेइंग इलेवन देखेंगे, वहां आपको बताऊंगा कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट और कितना स्कोर इस मैच में बन सकता है। आगे बढ़ते रिसेंट मैचेस देख पाओगे जो कि इस वेन्यू पे खेले गए दोस्तों, उनमें देखो लास्ट मैच होता पीबी वर्सेज एसआर की टीम के बीच में, पीबी की टीम ने 140 करे, एसआर 141 बना के गई, सात विकेट पे चेज किया। उतना बढ़िया चेज नहीं था क्योंकि 19 ओवर के अंदर ही 140 का टारगेट इन्होंने चेज किया। दोनों पारियों में उतना बड़ा स्कोर नहीं बना जो कि आप लोग देख पाओगे। उसके बाद में सीएसके की टीम ने सेकंड मैच में 101 करे, केटी की टीम ने बढ़िया चेज किया और केटी की जो टीम है ना ये काफी तगड़ी टीम है, ठीक है। अगर ये टीम पहले बल्लेबाजी भी करती ना तो कम से कम एक सौ सत्तर रन तो ये टीम जरूर करके जाती है। थर्ड मैच में देखोगे आरजे की टीम ने 200 करे, ईएनटी की टीम ने एक करे, यहाँ पे दोनों टीम स्ट्रॉन्ग थी और दोनों टीम्स ने बढ़िया स्कोर भी किया। और पीछे मैंने आपको क्या बोला भाई, सिर्फ दो तीन टीम्स ऐसी है जो कि यहाँ पे काफी स्ट्रॉन्ग टीम मिलेगी, जहाँ पे आरजी की टीम है, ईएनटी की टीम और यहाँ पे केटी की टीम है। ये तीन ऐसी टीम्स है जो कि काफी तगड़ी टीम्स है, जो कि किसी भी मैच में एक बड़ा स्कोर खड़ा कर सकती है। बाकी के जो टीम्स है वो उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है। अब स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है तो स्कोर भी देख सकते हो आप लोग, उतना बड़ा स्कोर आपको बनता हुआ नहीं दिखा। उसके बाद आगे चलते हैं, हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स के बीच में अब तक कोई भी मुकाबला नहीं खेला गया। यहाँ से बात करते हैं सोलापुर रॉयल्स यानी कि एसआर की टीम के प्लेइंग इलेवन के बारे में। इनकी साइड से देखोगे सबसे पहले प्रवीण आपको दिखेंगे, तीन मैच में 92 रन हैं। उसके बाद में राठौड़ रहेंगे जो कि 90 रन कर चुके हैं। फुल पागर की बात करें दो मैच में केवल सतासी रन है। काले के नाम केवल चौंसठ रन है। मोरे ने यहाँ पे चवालीस करे चार मैच में। यश नाहर ने केवल उनतालीस करे हैं, ठीक है। मेहुल पटेल जो कि सिर्फ दो ही मैच खेले और सत्ताईस रन इनके नाम है। डांडेकर के नाम एक मैच में बीस रन है। शेख के नाम पंद्रह रन और भाई विक्की ओस्तवाल के नाम केवल दस रन है। लेकिन ये एज ए मेन गेंदबाज खेलेगा। गेंदबाजी सेक्शन में आपके सुनील ने तीन मैच में छह विकेट लिए, प्रणय सिंह ने चार मैच में पांच विकेट ले रखे। उसके बाद में गावड़े की बात करें तीन मैच में चार विकेट है, लेकिन गेंदबाजी सिर्फ यहाँ पे देखोगे नौ ओवर करवाई, मतलब एक एवरेज लेके चलोगे तो हर मैच में लगभग तीन ओवर की गेंदबाजी। विक्की ओस्तवाल जो कि इंपॉर्टेंट है, बता चुका हूं ऑलरेडी आपको, ठीक है, क्योंकि चार मैच में पूरे अपने चार चार ओवर करे और भाई तीन विकेट इनके नाम है, ठीक है। बच्चाओं के नाम देखोगे तीन मैच में नाइनटी एट रन इन्होंने कंसीड करे और जबकि दो विकेट्स इनके नाम है। ओमकार राजपूत दो मैच में सिर्फ एक विकेट इनके नाम है। यश बोराकर के नाम एक मैच में सिर्फ एक विकेट और गेंदबाजी देखोगे तो सिर्फ एक ओवर इन्होंने करी थी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग करने वाली टीम रहेगी अगर सोलापुर रॉयल्स की बात करें, लेकिन जो प्लेयर खेलेगा उनके हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक। सबसे पहले बल्लेबाजी में बात करें देसाई को ट्राई कर सकते हो जो कि ऊपर बैटिंग करेंगे, ठीक है। राठौर ट्राई कर सकते हो, उसके बाद में फुलपागर को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। काले की फॉर्म उतनी अच्छी है नहीं क्योंकि चार मैच में केवल चौसठ रन है, एक मैच में बत्तीस रन की पारी ये हटा दो तो आपको कुछ भी रन नहीं दिखेंगे। वैसा ही हाल आपको देसाती का मिलेगा, लास्ट मैच इन्होंने फिफ्टी थ्री करे, ये पारी निकालोगे तो बाकी के तीन दो मैच में इन्होंने भी कुछ खास किया नहीं है, ठीक है। तो उतनी स्ट्रॉन्ग टीम आपको नहीं मिलेगी सोलापुर रॉयल्स की, लेकिन गेंदबाजी फिर भी इनको थोड़ा सा मुझे ठीक ठाक दिखती है क्योंकि यहाँ पे सुनील आपको जो कि पूरे चार ओवर दे सकते हैं, परने इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ से नीचे आओगे ओस्तवाल इंपॉर्टेंट है दोस्त, यहाँ से बचाओ इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो ये चार प्लेयर तो मान लो गेंदबाजी सेक्शन की मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स है। बाकी गावड़े खेले, राजपूत खेले या फिर भैया बोराकर खेलेंगे, उसके हिसाब से फिर मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा कि कौन से प्लेयर्स आपको टीम में पिक करने हैं। ये पूरी सोलापुर की टीम देख सकते हो, अब तक इनके जितने भी प्लेयर खेले पूरे स्टेट्स आपके सामने। उसके बाद में चलते हैं दोस्तों, यहाँ से बात करते हैं एक बार सीएसके की टीम की। ये टीम भी आपको उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं दिखेगी। भोसाले की बात करें चार मैच में 98 है। ट्रंक वाला जो कि ऊपर बैटिंग करेंगे चार मैच में 80 रन है, ठीक है। अब देखो हो सकता है भोसाले वन डाउन हो या फिर भैया ट्रंक वाला, कोई भी एक बंदा आपको इनमें से जो है वन डाउन बैटिंग करता हुआ दिखेगा, लेकिन लास्ट मैच ट्रंक वाला उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं थे, भोसाले ने फिर भी थोड़े बहुत ठीक ठाक रन करे। उसके बाद में नवाले जो कि ओपनिंग करने वाले प्लेयर है, चार मैच में अठहत्तर रन है। उसके बाद में खातपे की बात करें दो मैच में केवल साठ रन से तीस का इनका एवरेज है और साठ रन की पारी थी एक मैच में, लास्ट मैच में नहीं चले। उसके बाद में हंगारगेकर जो कि टीम के कैप्टन है, बट एज ए मेन गेंदबाज खेलेंगे, लेकिन बल्लेबाजी आएगी तो रन कर सकते हैं, लेकिन गेंदबाजी देखोगे ना कुछ खास नहीं किया। चार मैच में तेरह ओवर गेंदबाजी और विकेटलेस अब तक देखने को मिले। आईपीएल के अंदर सीएसके की टीम की साइड से खेले थे, वहां पे भी कुछ खास किया नहीं था।
और यहाँ पे भी देखोगे तो वो परफॉर्मेंस नहीं आई, इनको भाई टीम में पिक किया जाए। उसके बाद में काजी, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है, बल्लेबाजी प्लस गेंदबाजी दोनों तरीके से। चार मैच में इकतालीस रन है, जबकि गेंदबाजी देखोगे तो चार मैच में चार विकेट भी ले रखे हैं। उसके बाद में रंजीत निकम ने तीन मैच में पैंतीस करे, वालुंज के नाम चार मैच में चौबीस है, वालुंज एज ए मेन गेंदबाज खेलेंगे। उधर देखोगे गेंदबाजी में तो वालुंज ने चार मैच में यहाँ पे चार विकेट्स निकाल रखे, ठीक है। थेंगे रहेंगे जो कि एज ए मेन गेंदबाज खेलेंगे, गेंदबाजी में भी उतना कुछ खास किया नहीं है, तीन मैच में केवल एक ही विकेट इनके नाम है। बाकी अभिषेक पवार के नाम भी तीन मैच में केवल अट्ठारह रन है। तो यहाँ से देखोगे बैटिंग में भी इनकी टीम में भी आपको नॉर्मल प्लेयर्स मिलेंगे, उतने तगड़े प्लेयर नहीं है। इनके जो इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं ना, अगर कोई प्लेयर परफॉर्म करेगा ना तो भाई उन्हीं प्लेयर में से करेगा जो अभी आपको बताऊंगा, बोसाले, ट्रंक वाला, नावाले, खात पे, ठीक है। ये चार प्लेयर मान लो बैटिंग सेक्शन के हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है। कोई प्लेयर अगर परफॉर्मेंस करेगा ना तो इन्हीं प्लेयर में से करेगा, इनके अलावा आपको कोई भी प्लेयर बैटिंग में स्पेशली उतनी अच्छी परफॉर्म करता हुआ नहीं दिखेगा। काजी जो कि ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर है, ये तो भाई कॉमन पिक है जो कि टीम में पिक करना है, ठीक है। ये तो एज ए बल्लेबाज और एज ए गेंदबाज दोनों प्रकार खेलेंगे, लेकिन सिर्फ बल्लेबाजी के बेस पे देखोगे तो चार प्लेयर जो आपको बताई उन्हीं में से कोई आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस करता हुआ दिख सकता है। उसके बाद में गेंदबाजी सेक्शन में दाऊद इंपॉर्टेंट रहेगा, वालुंज इंपॉर्टेंट है, काजी इंपॉर्टेंट है। ये तीन प्लेयर तो मान के चलो मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स है। बाकी तनिष जैन की बात करें, एक मैच खेला, तीन ओवर डाले, एक विकेट लिया, इंपॉर्टेंट बन सकते हैं अगर खेलेंगे। थेंगे के नाम देखोगे सिर्फ एक विकेट है, लगभग नौ ओवर साढ़े आठ ओवर गेंदबाजी, उतनी अच्छी फॉर्म मुझे नहीं दिखी। तो गिने चुने प्लेयर मिलेंगे आपको दोनों टीम्स के साइड से। पूरे स्टैट्स आपने देख लिए। दोनों टीम्स की बात करूं, बैटिंग देखो यार उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं, ठीक है। तो मेरे हिसाब से बॉलिंग शायद यहाँ पे आपके ज़्यादा काम भी आ सकती है, तो बॉलर्स के ऊपर आप लोग ज़्यादा फोकस भी कर सकते हो स्पेशली इस मैच में, ठीक है। पूरी प्लेइंग इलेवन आपको दिखा दी, सभी के स्टैट्स आपने देख लिए। अभी चलते हैं डेमो टीम कॉम्बिनेशन पे, वहाँ पे देखेंगे कौन कौन से प्लेयर्स को पिक करना है। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। आने वाले किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी। टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन कर लेना भाई, comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। अब यहाँ से बात करते हैं टीम सिलेक्शन की, तो विकेट कीपिंग सेक्शन में सेफ ऑप्शन में अगर आपको खेलना है तो भाई नवाली आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। उसके बाद में नीचे आओगे तो यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगी राठौड़ की, इनके साथ में जा सकते हो अगर आपको ज़्यादा सेफली खेलना है। डिफरेंशियल ट्राई करना है, फुलगा पागर को ट्राई कर सकते हो, ये आपके लिए थोड़ा सा यूनिक पिक बन सकते हैं। मैं फिलहाल यहाँ पे नवाले के साथ में ही जाऊँगा। बैटिंग सेक्शन में आओगे, सबसे पहले ट्रंक वाला ऊपर बैटिंग करेंगे, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देसाती देखो इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है अगर खेलेगा, ध्यान रखना भाई, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे, काले की फॉर्म उतनी अच्छी है नहीं as a substitute last match के लिए, तो बैटिंग सेक्शन में बोसाले कात पे देखो अच्छी डिफरेंशियल लेंगे, केवल चार परसेंट सिलेक्शन आपको बता देता हूँ, फिर से बता रहा हूँ भाई, रिपीट कर रहा हूँ बार बार, कात पे आपके लिए अच्छे डिफरेंशियल हो सकते हैं भाई इस मैच में। ट्राई करना चाहूँ, रिस्क लेके ट्राई कर लेना। फिलहाल मैं बोसाले के साथ में जाऊँगा और यहाँ से मैं जाऊँगा दोस्तों ट्रंक वाला के साथ में। उसके बाद में ऑलराउंडर डिपार्टमेंट हंगारगेकर सिलेक्शन 83% है, चार ओवर आपको पूरे मिल सकते हैं, लेकिन अब तक एक भी विकेट नहीं निकाल पाई, तेरह ओवर इन्होंने गेंदबाजी करवाई है। तो देखो सिलेक्शन बेस चलेंगे तो दोस्तों टीम में पिक करना पड़ेगा, क्योंकि इस मैच में स्पेशली बैटिंग दोनों टीम्स की उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं। और भाई देखो तीन ओवर तो कम से कम मिलेंगे तो फिलहाल टीम में रख ही लेते हैं, ठीक है, ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे, बचाऊ खेलेंगे, इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। उसके बाद में एस यादव रहेंगे, काजी रहेंगे, इंपॉर्टेंट है। तन टी जैन ने लास्ट मैच में तीन ओवर करवाई, एक विकेट लिया, सिलेक्शन कम है, डिफरेंशियल में ट्राई कर लेना। और राजपूत उतनी अच्छी फॉर्म है नहीं, ठीक है। उसके बाद में चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में, ओस्तवाल इंपॉर्टेंट, वालुज इंपॉर्टेंट भैया, पी सिंह इंपॉर्टेंट। नीचे आओगे तो यहाँ से देखो दाऊद इंपॉर्टेंट रहेंगे, गावड़े के साथ में जा सकते हो, थेंगे के साथ में जा सकते हो। फॉर्म देखोगे ऑन एंड एवरेज है दोनों प्लेयर की, तो अपने ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों आपको किसको टीम में पिक करना है। फिलहाल मैं विकेट कीपिंग सेक्शन में पिक करूंगा राठौड़ के साथ में, ठीक है। तो ये मेरा ग्यारह प्लेयर का जो टीम सिलेक्शन है वो आपको अभी देखने को मिल जाएगा। कोई भी चेंज करेंगे तो आप लोग सीधा सीधा क्या करोगे, या तो बोसाले या फिर ट्रंक वाला, दोनों में से किसी एक प्लेयर को ड्रॉप करके एक प्लेयर आप लोग एसआर की टीम की साइड से बैटिंग सेक्शन का उठा सकते हो, ठीक है। तो ये चेंजेस आप लोग कर पाओगे। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी टोटली देखो आपके लक के ऊपर डिपेंड करेगी भाई इस मैच में, ठीक है, क्योंकि कोई भी डंकी ऑप्शन आपको नहीं मिलेगी जिसके ऊपर आप लोग थोड़ा बहुत भरोसा करके एज ए कैप्टन ट्राई कर पाओ। तो मेरे हिसाब से काजी और यहाँ पे एस यादव दो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकती है, ठीक है, क्योंकि भाई अकॉर्डिंग टू फॉर्म देखा जाएगा तो ये प्लेयर आपके लिए शायद ज़्यादा बेस्ट हो सकते हैं, तो मैं इन्हीं के साथ में जाऊँगा। बाकी देखो भरोसे लायक कोई भी प्लेयर नहीं है, देने को परफॉर्मेंस कोई भी प्लेयर देके जा सकता है। तो फिलहाल मेरा जो ग्यारह प्लेयर का सिलेक्शन है वो आपके सामने, कोई भी चेंज करेंगे इस टीम में फाइनली तो उसके बाद टेलीग्राम पे आपको फाइनल टीम मिल जाएगी। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी टी टेन या फिर टी ट्वेंटी मैचेस की वीडियोज़ आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।